इस वक्त की बड़ी खबर नहीं रहे मुलायम सिंग यादव 82 साल की उम्र में मेदांता अस्पताल में उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली जिहां उत्तरप्रदेश के तीन बार मुख्य मंतिरी रह चुके मुलायम सिंग यादव का निधन हो गया है अखलेश यादव ने ट्वीट करके इसकी जानकारी दी और कहा मेरे पिता और सबके नेता जी नहीं रहे मुलायम सिंग के निधन पर देश के प्रधान मंतिरी से लेकर तमाम बड़े नेताओं ने दुख व्यक्त किया है वे पिछले कुछ दिनों से मेरांता अस्पताल में भरती थे बताया जा रहा है कि पुर्व मुख्य मंत्री ने आज सुबह 8 बज कर 15 मिनट पर अपनी आखरी सांस ली यहां सबसे खास बात यह है शहर वही वही अस्पताल जहां आज से ठीक 93 दिन पहले मुलायम सिंग की पत्नी साधना गुप्ता ने भी अपनी आखरी सांस ली थी आपको बता दें कि यहां तक का उनका सफर एक जमेन से जुड़े नेता के रूप में रही वे तीन बार यूपी के सीएम रह चुके हैं और आज इस दुख की घड़ी में सपा समर्थकों में भारी सोक की लहर देखने को मिल रही है कल तीन बजे सैफ़ई में उनका अन्तिम संसकार किया जाएगा इस दौरान उत्तरप्रदेश में तीन दिनों के लिए राज़के शोक रहेगा राजनितिक किताब के पन्नों में मुलायम सिंग के राजनितिक सफर का लेखा जो खा आज यहीं खत्म हो गया है तो इस वक्त की बड़ी ख़वर हम आपको बता दे की मुलायम सिंग यादव अब नहीं रहे उनके राजनितिक करियर का जो सफर है वो यहीं खत्म हो गया आज उन्होंने अपने जिंदगी की आखरी सांस ली इस वक्त के लिए सिर्फ इतना ही देखते रहिए न्यूस वाल इंडिया